जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो हम लेकर आए हैं आपके लिए क्या MP GK MP GK के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर लेकर आए हैं। तो वीडियो को आपको जो है पूरा अवश्य देखना है और आखिरी तक बने रहना है। अगर आप भी MP JAIL PRAHARI या MP POLICE की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए हम लाए हैं MP GK के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप MP JAIL PRAHARI WhatsApp group से जुड़ना चाहते हैं तो आपको nine zero nine eight six zero nine two nine one इस नंबर पर आपको क्या करना है, व्हाट्सएप पर मैसेज करना है, तो आपके पास लिंक पहुंच जाएगी MP JAIL PRAHARI WhatsApp group की, तो वहां से आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप को। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या है कि मध्य प्रदेश के कुल एक क्षेत्र का आरक्षित वन प्रतिशत है, तो कितना है यहाँ पर आपके लिए बताना है, पैंसठ प्रतिशत या तैंतीस प्रतिशत या जीरो दशमलव दो प्रतिशत या क्या है अगला विकल्प उन्यासी प्रतिशत। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आपको जो है छब्बीस एक सौ छब्बीस है, तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। चार विकल्प है, आंसर बनता है तो कमेंट में जरूर बताते जाएं। तो इसका राइट आंसर होगा क्या है, राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि पैंसठ प्रतिशत जो है यहाँ पर आपका सही आंसर होगा पैंसठ प्रतिशत। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या है कि मध्य प्रदेश विधानसभा में कितने एंग्लो इंडियन मनोनीत सदस्य हैं, एक, दो, तीन, चार। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। चार विकल्प हैं आपके सामने, आपको इसका सही आंसर बताना है, क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका यहाँ पर राइट आंसर है क्या है, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर जो है राइट आंसर है। क्या है विकल्प नंबर एक जो है सही आंसर होगा, विकल्प नंबर एक और एक। अगला क्वेश्चन है क्या है कि मध्य प्रदेश में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कितनी दुकानें संचालित हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बताइए कितनी दुकानें संचालित हैं। मध्य प्रदेश में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कितनी दुकानें संचालित हैं, बाईस हज़ार, पच्चीस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, तीस हज़ार। चार विकल्प हैं आपके सामने, बताते जाएं कमेंट में आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर। मध्य प्रदेश में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की कितनी दुकानें संचालित हैं, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक, यानी कि विकल्प नंबर एक में क्या है बाईस हज़ार, बाईस हज़ार आपका जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्या है यहाँ पर देखिए थोड़ी सा कि मध्य प्रदेश में अठारह दशमलव टू जीरो हज़ार जो है दो और जीरो हज़ार ग्रामीण क्षेत्रों में एवं चार दशमलव तीन जीरो हज़ार शहरी क्षेत्रों में, अर्थात कुल बाईस दशमलव पाँच जीरो हज़ार दुकानें पीडीएस की संचालित हैं, पीडीएस की जो है संचालित हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है अगला क्वेश्चन? अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में लघु उद्योग निगम लिमिटेड की स्थापना हुई तो कब हुई थी बताइए, क्या होगा राइट आंसर इसका? मध्य प्रदेश में लघु उद्योग निगम लिमिटेड की स्थापना हुई थी तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर होगा कि वर्ष उन्नीस सौ इकसठ। निगम का पंजीकरण कंपनी एक्ट जो है उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत शासकीय कंपनी के रूप में अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को किया गया था। तो उन्नीस सौ इकसठ जो है आपका यहाँ पर वर्ष उन्नीस सौ इकसठ राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है कि वेश्यावृत्ति समस्या को दूर करने के लिए मध्य प्रदेश शासन द्वारा संचालित योजना है उज्ज्वला योजना या जुगनू योजना या जावाली योजना या स्वाधार योजना। तो वेश्यावृत्ति समस्या को दूर करने के लिए मध्य प्रदेश शासन द्वारा संचालित योजना है तो आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी जावाली योजना। जावाली योजना जो है आपका राइट आंसर होगा। जो है यहाँ पर राज्य शासन द्वारा उन्नीस सौ बानवे तिरानवे से जावाली योजना लागू की गई है। योजना के तहत बेड़ियाँ, बाछड़ा एवं सांसी जाति के उत्थान हेतु कार्य किए जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? अगला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश के कितने जिले दो राज्यों की सीमाओं को छूते हैं? तो आपके लिए जिलों के नाम बताना, सॉरी जिलों के नाम नहीं बताना, आपको संख्या बताना है कि कितने जिले हैं। तो बताइए कितने जिले हैं मध्य प्रदेश के जो दो राज्यों की सीमा को छूते हैं? चार, पाँच, छः, सात। तो आपका राइट आंसर है छः, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। जो छः जिले हैं जो दो राज्यों की सीमा को छूते हैं, एमपी के छः जिले हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर क्या है अगला क्वेश्चन? अगला क्वेश्चन है कि राज्य की अर्थव्यवस्था में सफल सॉरी फसल क्षेत्र का योगदान है, फसल क्षेत्र का योगदान बताना है कितना है बताइए। उन्नीस प्रतिशत, सत्ताईस दशमलव छः प्रतिशत, बत्तीस दशमलव सात प्रतिशत, चालीस दशमलव नौ प्रतिशत। तो राज्य की अर्थव्यवस्था में फसल क्षेत्र का जो योगदान है वह है कितना? विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर होगा कि सत्ताईस दशमलव छः प्रतिशत जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। अगला क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश का शुद्ध सिंचित क्षेत्र कितना है? तो कितना है? नौ हज़ार दो सौ चौरासी हज़ार हेक्टेयर या सात हज़ार नौ हज़ार हेक्टेयर, नौ हज़ार आठ सौ छिहत्तर हज़ार हेक्टेयर, या जो है अगला विकल्प है कि आठ हज़ार आठ सौ सतहत्तर, आठ हज़ार आठ सौ बहत्तर हज़ार हेक्टेयर। तो क्वेश्चन नंबर 133 का यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नंबर सी की क्या है कि नौ हज़ार आठ सौ छिहत्तर हज़ार हेक्टेयर आपका विकल्प नंबर सी जो है राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि जन धन योजना की शुरुआत हुई, तो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जन धन योजना है जो जन धन, इसकी शुरुआत कब हुई बताइए। जन धन योजना की शुरुआत कब हुई? चार विकल्प हैं आपके सामने, वर्ष 2013, वर्ष 2014, वर्ष 2015, वर्ष 2016। चार विकल्प हैं, तो आपका राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है वर्ष 2014, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर जो है राइट आंसर होगा। जनधन योजना जो है दो हज़ार वर्ष 2014 से जो है इसकी शुरुआत हुई जनधन योजना की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में प्रमुख खाद्यान्न क्षेत्रादन कितना है, तो बताइए कितना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 135 और 35 का 135 का जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर एक, यानी कि क्या है सत्रह हज़ार पाँच सौ तैंतालीस हज़ार हेक्टेयर जो है आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक निर्भरता किस ऊर्जा साधन पर है? जल विद्युत, ताप विद्युत या आणविक ऊर्जा या सौर ऊर्जा। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में सर्वाधिक निर्भरता किस ऊर्जा साधन पर है? तो क्वेश्चन नंबर 136 का राइट आंसर है ताप विद्युत। ताप विद्युत आपका जो है यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था का कौन सा ढांचा अपनाया गया है? एक स्तरीय, दो स्तरीय, तीन स्तरीय, चार स्तरीय। चार विकल्प हैं आपके सामने, आंसर कमेंट में जल्दी से बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था का कौन सा ढांचा अपनाया गया है? तो आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा क्या होगा? विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी में क्या है? तीन स्तरीय जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी फसल बोई जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपके लिए फसल का नाम बताना है। मध्य प्रदेश में सबसे अधिक तो वह कौन सी फसल है जो बोई जाती है? धान, चना, गेहूं या ज्वार। तो बताइए क्या होगा आपका यहाँ पर राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर एक अड़तीस का। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सी फसल बोई जाती है? आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर गेहूं। गेहूं आपका विकल्प नंबर जो है सी है, वह यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्या है कि मध्य प्रदेश में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन क्या है? नलकूप, नहरें, तालाब, नलकूप एवं जो है कुएं। तो बताइए क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का आंसर कि मध्य प्रदेश में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन बताना है। चार विकल्प हैं आपके सामने, तो आपके यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो आपको यहाँ पर राइट आंसर है क्या है? कुएं एवं नलकूप। कुएं एवं नलकूप जो है यहाँ पर एमपी में सिंचाई के सबसे प्रमुख साधन माने जाते हैं, कुएं एवं नलकूप। अगला क्वेश्चन है क्या है कि मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या में कार्यशील जनसंख्या का प्रतिशत है। तो चार विकल्प हैं आपके सामने, कार्यशील जनसंख्या का प्रतिशत बताना है एमपी का, तो क्या होगा बताइए आंसर। उनतालीस दशमलव आठ प्रतिशत या तैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत, बहत्तर दशमलव चार प्रतिशत, पचहत्तर दशमलव नौ प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस का राइट आंसर बताना है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा कि विकल्प नंबर बी। विकल्प नंबर बी में क्या है? तैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत जो है आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में प्रथम मानव विकास प्रतिवेदन कब प्रस्तुत किया गया? तो बताइए कब प्रस्तुत किया गया? वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे या वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे, वर्ष दो हज़ार, वर्ष दो हज़ार सात। तो मध्य प्रदेश में प्रथम प्रथम मानव विकास प्रतिवेदन का प्रस्तुत किया गया। आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक, यानी कि आपका यहाँ पर राइट आंसर है वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे, विकल्प नंबर जो एक है यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्या है कि मध्य प्रदेश अल्पसंख्यक सेवा राज्य पुरस्कार योजना कब प्रारंभ हुई? तो वर्ष दो हज़ार बारह, वर्ष दो हज़ार चौदह, वर्ष दो हज़ार सोलह या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या होगा आपका? राइट आंसर बताना है, क्या होगा आपका राइट आंसर बताइए। मध्य प्रदेश अल्पसंख्यक सेवा राज्य पुरस्कार योजना कब प्रारंभ हुई? चार विकल्प हैं आपके सामने, तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक की वर्ष दो हज़ार बारह आपका जो है राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि मध्य प्रदेश में कितनी जनजातियाँ सॉरी जातियाँ जाति समूह पिछड़ा वर्ग में शामिल हैं? तो बताइए मध्य प्रदेश में कितनी जातियाँ जाति समूह पिछड़ा वर्ग में शामिल हैं? इक्यावन, पचासी, बानवे, निन्यानवे।
तो क्वेश्चन नंबर 143 का राइट आंसर और क्वेश्चन नंबर 143 का राइट आंसर होगा क्या है? विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी बानवे यानी कि 92 जो है जातियां जाति समूह पिछड़ा वर्ग में जो है शामिल है 92। अगला क्वेश्चन है क्या है कि वर्ष उन्नीस दो हज़ार पंद्रह में प्रारंभ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना केंद्र सरकार के तहत प्रदेश में कितने जिलों में संचालित है? तो कितने जिलों में संचालित है यह बताना है आपके लिए। चार जिलों में, पाँच जिलों में, छः जिलों में या सात जिलों में। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना बताना है। तो आपका राइट आंसर है क्या है? विकल्प नंबर सी। विकल्प नंबर सी यानी कि छः जिलों में आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा कि 2015 में यह योजना प्रारंभ हुई थी। कौन सी? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो है केंद्र सरकार के तहत प्रदेश के जो है छः जिलों में संचालित है यह योजना। अगला क्वेश्चन है क्या है अगला क्वेश्चन? अगला क्वेश्चन है कि देश का प्रथम कामधेनु गौ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो बताइए कौन से जिले में स्थित है? आगरा मालवा, अलीराजपुर, सिंगरौली या बालाघाट। तो क्वेश्चन नंबर 145 का यहाँ पर राइट आंसर बताना है, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर है आगरा मालवा, आगर सॉरी आगर मालवा है यहाँ पर। आगर मालवा जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, आगर मालवा। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? प्राथमिक क्षेत्र का, द्वितीय क्षेत्र का, ए और बी दोनों का या इनमें से कोई नहीं। तो आपके लिए यहाँ पर बताना है मध्य प्रदेश के सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक योगदान बताना है किस क्षेत्र का है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है कि प्राथमिक क्षेत्र का। प्राथमिक क्षेत्र जो है आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन कि छाहोर किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? छाहोर किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? बुंदेलखंड, बघेलखंड, निमाड़ या मालवा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छाहोर जो है यह किस क्षेत्र का लोक नृत्य बताना है। छाहोर क्या होगा इसका राइट आंसर? तो राइट आंसर है बघेलखंड। बघेलखंड जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी आपका जो है सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि रीना नृत्य कला किस जनजाति से संबंधित है? चार जनजातियां आपके सामने दी हैं, राइट आंसर चुनना है कि रीना जन जो रीना नृत्य है यह किस जनजाति से संबंधित है? भील जनजाति, भारिया जनजाति, गौड़ जनजाति या कोरकू जनजाति। तो क्वेश्चन नंबर 148 का राइट आंसर बताइए।
तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी, जो है गौड़ जनजाति है, इससे संबंधित है क्या? नी रीना नृत्य कला। रीना नृत्य कला जो है यह गौड़ जनजाति से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि लमसेना विवाह पद्धति किस क्षेत्र, किस में प्रचलित है? तो किस में प्रचलित है बताना है, कौन सी जाति में प्रचलित है लमसेना विवाह पद्धति? भील, गौड़, बेगा या कमार? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है विकल्प नंबर सी, बैगा आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। बैगा, बैगा आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन कि सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो बताइए कौन सा है सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला? उज्जैन, इंदौर, झाबुआ या धार? तो क्वेश्चन नंबर 150 का राइट आंसर बताना है। राइट आंसर है इंदौर। इंदौर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। विकल्प नंबर बी जो है आपका राइट आंसर होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। यह वीडियो आपके लिए कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आप हमारे जो है Jail Prahari की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और आप तो हमारे जो व्हाट्सएप ग्रुप है उससे जुड़ें, वहाँ पर आपके लिए जो है मटेरियल, स्टडी मटेरियल उपलब्ध कराया जाता है। तो आपको क्या करना है, nine zero nine eight six zero nine two nine one इस नंबर पर आपको जो है व्हाट्सएप में मैसेज करें और आप जो है व्हाट्सएप ग्रुप से अवश्य जुड़ें MP JAIL PRAHARI के। और यह वीडियो आपके लिए कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें, उनको भी फ़ायदा हो सके। तो सभी ग्रुपों में, व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में सभी जगह शेयर कर दो और वीडियो को लाइक कर लो। और आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।